हेलो फ्रेंड्स मेरा नाम है अधित्या और आप देख रहे हो लर्णिंग एक्सपीरियंस वे देखे ओब रहा है और आज एक मैंनेया वीडियो लेकर आ चुका हूँ जो कि है लेसन टू बाइ खुश्रन जिंक कर्मा क्लास 11 पार्ट टू और जिन्होंने पार्ट वन नहीं द देखे हो तो प्लीज देखकर आओ और चैप्टर समझ में नहीं आएगी और अगर आप देख लिए हो तो इस पार्ट में आप सब एक बार फिर से स्वागत है तो बिना किसी देर के हम लोग शुरू करते हैं लेकिन उसके पहले मैं बता देता हूं कि अब रेगुलर्ली व जब ट्रेन आई तो सर मोहनलाल को इसे कोई इस्टर्बिंस नहीं हुआ क्योंकि सर मोहन को लगता था एक्साइटमेंट ज्यादा एक्साइटेड हो जाना या फिर ज्यादा जल्दबाजी करना यह सब खराब साइन होता है मतलब यह डिसिप्लीन के बाहर है सर मोहन वह बहुची बाहर वहुची वयल ग्रेट है मतलब करते है आपने आपको हाई क्लास दिखाते रुपर लाард से दिखाते रुपी है और वो दिखाते हैं सब कुछ की, सब कुछ प्रॉपरली हो और पांच साल जब उन्होंने अबरॉड में बिताया था, पांच सालों में, सर्मोहनलाल ने अपने अपको एक ऐसा एटिट्वीड में दिखाया और जताते हैं कि वो अपर क्लास से बिलॉग करते हैं. और वो जब भी इंगलीश बोलते थे, हो हिंदुस्तानी जादा बोलते थे, और मानोगी को एंग्रेज हिंडी बात क्या मतने ने पनुआते हैं, rarely. बोल रहा है इस तरह के वो हिंदी बोलते थे और उन्होंने अपनी पढ़ाई Oxford University से की थी abroad में so he fond of conversation and like a culture cultured Englishman he could talk on almost any subject book politics people तो क्योंकि वो बाहर में पढ़े हैं वो बातचीत करते हैं English में उनका जो culture है वो English culture रहा है इतने सालों से तो वो subjects भी जैसे politics है people है तो यह सब वो subjects almost English में ही पढ़ते थे और उनको यही पसंद है तो how frequently had he heard English people say that he spoke like an Englishman तो इसलिए लोग मतलब जैसे ही उसका English सुनते थे तो लोगोंको लगता था कि वो एक Englishman जैसा English बोलते हैं तो how frequently had he heard English people say that he spoke like an Englishman और वो चाते थे कि Englishman लोग भी उसे कहे क्या रहे वातुम तो एक Englishman की तरह बोलते हैं और Englishman लोग मतलब जो अंग्रेज लोग है वो तारीफ करें उनकी ठीक है इसका घमन था उन्हें कि उनकी English इतनी अच्छी थी पटी आगे देखते हैं क्या होता है तो अब सर्मोहन को लगता है कि अब हम कैंटोमेंड से गुजरने वाले हैं तो ट्रें में Englishman चड़ेंगे अंग्रेज ऑफिसर्स जो है वो चड़ेंगे ठीक है वो इंतिजार कर रहा है कि अब अंग्रेज ओफिसर चड़ देंगे क्योंकि मैं अकेला ट्रेवल कर रहा हूं इस ट्रेन में मेरी वाइफ तो पीछे बैठी है दूसरे कंपार्टमेंट में so his heart warmed as at the prospect of an impressive conversation he never showed any sign of eagerness to talk the English as most Indians did nor was he lowed, aggressive and opinionated like them he went about his business with an expressionless matter of factness he would retire to his corner by the window and get out a copy of the times तो उसने क्या किया कि उसने मस सोच के रखा था मैं जादा कुछ दिखाने नहीं जाऊंगा जैसे बाग की लोग English officers को देखकर मतलब जो अलग ही वो सोसते हैं कि अरे बापरे बाप अपने को अलग नहीं दिखाऊंगा उनसे मतलब उनके जैसा ही मैं दिखाऊंगा कि अरे मेरे को उतना फर्क नहीं पड़ता है मैं बस यहाँ पर the times newspaper यहाँ पर बैठके पढ़ रहाँ the timesic newspaper है वो newspaper बैठके पढ़ेंगे और अपने business के बारे में वो बातचीत करेंगे business ideas share करेंगे अंग्रेजों के साथ यह सब बात करेंगे वैसा कुछ खास aggression दो नहीं दिखाने वाले है अब यहाँ पर क्या सोचा था क्या सोच रखा था अपने दिमाग में कि वो the times जो newspaper अब पढ़ रहे है he would fold it in a way in which the name of the paper was visible to other while he did the crossword puzzle और वो अब क्या दिमाग लगाने वाले हैं कि देखो वो तो बताने वाले नहीं देखे sir मैं times पढ़ रहा हूं बट वो क्या करेंगे कि शांत रहेंगे ज्यादा लाउड नहीं रहेंगे बस वो दिखाएंगे वो फोल्ड करेंगे जहां पर टाइटल जो लिखा रहता है ना the times का वो the times वहां पर दिखाए दे the times newspaper है ये और वहां पर बैट किये जो पॉजल क्रॉस पॉजल रहता है और गेम रहता है पॉजल वाला वो सॉल्ड करेंगे निउस्पेपर में the times always attracted attention क्योंकि the times newspaper अंग्रेजी अकबार है और वह अकबार लोगों का attraction attract करेगा मतलब लोगों का attract करेगा attention लेगा someone would like to borrow it when he put it aside with a gesture signifying I've finished with it तो और शायद यह भी हो सकता है कि वो English officers जो है वो उनसे वो निउस्पेपर मांग भी सकते हैं देखते कि आरे वा तुम तो तो the times पढ़े लाओ मुझे भी दो जब मैं इस पेपर को साइड में लगके बोलोगा कि मेरा हो गया मैंने पढ़ लिया तब वो मांग सकते हैं तो इस तरह का वो महल बनाना चाहते थे उनके सामने पराप सम्वन वोड रिकोगनाईज इस बैलिल चाई विच ही आलवेज वो वाल ट्रैवलिंग और शायद यह भी हो सकता है कि कोई उनके टाई को लेकर कहें कि वह बहुत मस्त टाई पहने हो यार ठीक है ऐसे मूचे हो तो न थुलाल जैसी हो विननना हो अभी कहते है मूचे हो तो जेठलाओ जैसी हो वननना हो यद बैलिल टाई को देखकर भी कुझ साही तारीफ मته यार मजा आयेगा ऐसा है मतलब सोच था किसका सर मोहन का कि मेरी अब वो लोग तारीफ पे तारीफ पे तारीफ करेंगे तो इससे कहा है कि सर मोहन लाल अपना ये दिखा सकते हैं कि देखो मैंने ऑक्सफोर्ट से पढ़ाई किया ये अगर ये टाई वाला प्लैन और ये नियूस्पेपर वाला प्लैन फेल भी हो जाता है तो उन्होंने अपने साथ एक चमचा रखा था उनके लिए ये चमचा ही था बिकॉज वो फिर कहेगा कि कोई है तो वो बीरर आएगा उनके लिए स्कॉच लेकर ठीक है सर महान वुड कोई है इस बिएर टुगेट श्कॉच आउट विस्की नेवर फेल थी इंग्लिश में और वो विस्की लेकर आएगा और विस्की देखो विस्की ऐसी चीज है न इंग्लिश अंग्रेजों को विस्की बहुत ही प्यारी है ठीक है बच्चों आप यह सब मत करना ठीक है आप लोगों के लिए यह सब सही नहीं है लेकिन अंग्रेजों के लिए यह बहुत ही प्यारी चीज है तो यह प्लैन कभी भी फेल नहीं होगा जैसे लड़कियों को गुलाब फूल पसंद है ठीक है आप अगर किसी भी लड़की को ग बंदे के हाथ में एक आईफोन है के टीम है तो वैसे यहां पर बंदा एक वो लड़की को पता लेता है किसी तरीके से तो यही थिंकिंग थी सर मुहन की कि यहां पर मैं इस तरीके से मुदलब एटेंशन प्राप्त करूंगा इंग्लिश मेंड का ओके अब गलत संगती में मत पढ़ जाना तुम लोग पढ़ाई पर ध्यान दो ठीक है आगे बढ़ते हैं देन फॉलोट सर मुहन हैंडसम गोल्ड सिग्रेट केस फिल विद इंग्लिश सिग्रेट तो उसके बाद सर मुहन अब निकालेंगे अपने गोल्ड मतलब गोल्ड बक्से से हैंडसम गोल्ड है इंग्लिश सिग्रेट तो गोल्ड कलर का सिग्रेट जो है वो निकालेंगे अपने केस के अंदर से और इंग्लिश सिग्रेट है वो तो इंग्लिश मैन लोग कहेंगे इंग्लिश सिग्रेट इन इंडिया पतलब कि अरे वा यार इसके पास तो इंग्लिश सिग्रेट है एक इसकी तारीफ करेंगे लेकिन हाव ओन हाव ओन अर्थ डिड ही गेट दम शूर ही डिडिन्ट माइंड सर्मुहन अंडरस्टैंडिंग स्माइट और सर्मुहन सोच रहे थे यहाँ अब यह लोग कहेंगे यार मेरे को भी दो मैं भी तो देखूं वह सिग्रेट कैसी होती है यह जो बंदा है यह अर्थ से कहां से सिग्रेट लेकर आया है इस अपर दिवे पर कहां से सिग्रेट मिल गया और यह सब सोच सोच कर सर्मुहन मन ही मन मुस्कुरा रहे थे of course he didn't but could he use the Englishman as a medium to commune with his dear old England मतलब कि फिलाल तो ऐसा कुछ हुआ नहीं था वो बे मतलब कैसे ही मुस्कुरा रहे थे लेकिन वो Englishman से इसलिए communicate करना चाहते थे क्योंकि वो भी दिखाना चाहते थे कि देखो मैं भी अपना old England को miss कर रहा हूँ मैं भी जहां पर मैंने पढ़ाई किया पांस सल गुजा रहे हैं गुजारे थे जो लमहे पढ़ाई के वो याद करके मन ही मन मुस्कुरा रहे हैं और कहेंगे कि आर मैं बहुत मिस्कुर रहा हूँ इंगलेंड मुझे भी जाना है दुबारा यह जिन्दगी ना मिलेगी दुबारा ठीक है तो यह सोचकर वो मुस्कुरा रहे थे दोस फाइव यर्स ऑफ ग्रे बैग्स और ऑफ ग्राउंड्स थे पोल रहे हैं जस्ट कि वो भी दिन क्या दिन थे किस तरह से दिन बिताते थे वह स्पोर्ट कहलते थे वहां पे उसके बाद डिनर करते थे रात को रात में जगह पे एट पिकाडिली फाइव यर्स जो बिताये थे वह ग्राउडेड ग्लोरियस लाइफ था उनके लिए ग्लोरियस लाइफ मतलब बहुती खास लम्हे प्यारे लम्हे ठीक है जो उन्होंने शिद्दत से गुजारे थे वोर्थ फार मोर्ड देन थे फॉर्टी फाइफ इन इंडिया विध इस डिर्टी वल्गर कंट्रीमें और बाकी जो पैंतालिस साल उन्होंने यहां भारत में बिताए हैं भारत में गुजार रहे हैं वो बहुती गंदगी उनको बहुती गंदा लगश्बील करता है तो कि वल्गर लोग रहते हैं यहां पर खराब भाशा में बात करने वाले लोग यहां पर भड़े पड़े हैं ऐसा उनक्सर मुहन को लगता था कि यार कितने गंदे लोग है भारत देश में ठीक है तो देश को अभी सुधरना चाहिए वो सीखो कुछ अंग्रेजों से सीखो कितने डिसिप्लिन में रहते हैं आर तुम़ोग कैसे यार थोड़ा सभी डिसिप्लिन में रहा करो कितने गंदगी यहां पर हर तरफ पोड़ा। फूरा कुछ एनको इंडिया में हैकर इंडिया के खराब तरक्य तो अब भी भी ओर हर रही है और हम सब जानते कि कि खचला प्रेकना हर इधर उधर नहीं चाहिए आप लोगों से भी request है कि आप लोग भी plastic का use यतना हो सके आप लोग कम कर दे ठीक है plastic use ना करे और इधर उधर कहीं भी कच्रा नाफ है कि एक जगा पर आप कच्रा जमा कर दे ठीक है तो इसे लिए आप सबसे यह निवेधन है कि यह ना करें अगर किसी के घर में भी ऐसा होता है तो यह चीज ना करें तो चलो आगे बढ़ते हैं उसके बाद क्या होता है with sodid details of the road success of nocturnal visit the upper story and obeys old लक्ष्मी smelling sweet and raw onions तो इवेन क्या ना उनको अपनी wife का पान चबाना भी नहीं पसंदा लक्ष्मी जो पान चबाती थी इसलिए वो लोग दुनों अलग-अलग रहते थे या पर स्टोरे जाते थे लक्ष्मी से जब वो मिलने के लिए तो उनको पान की मतलब smell आती थी पसीने की Sir Mohan's thoughts were disturbed by the bearer and arouncing the installation of the sahib's luggage in the first class coupe next to the engine. Sir Mohan walked to his coupe with a studied gait. He was dismayed. मतलब क्या हुआ कि Sir Mohan का thoughts जो है वो सोच में disturbance आ गई क्योंकि जब bearer कह रहा था कि sahib का luggage में कहां रखो first class coupe में जो की engine के बगल में है ठीक है first class में उसे luggage रखना था तो confused हो गए है यहाँ पर Sir Mohan क्योंकि वहाँ पर और कोई भी नहीं था जैसे वहाँ पर पहुचते हैं अंदर देखते हैं कि अंदर में कोई भी नहीं था he was dismayed the compartment was empty with a sigh he sat down in a corner and open the copy of the times he had read several times before और फिर वो compartment में जाकर अंदर किनार में बैठ जाते हैं और उसके बाद the times की जो newspaper है वो से फिर से खूल कर पढ़ने लगते हैं जो कि उन्होंने काफी बार इसके पहले भी पढ़ रखी थी Sir Mohan looked out of the window down the crowded platform his face lit up as he saw two English soldiers shrugging along looking in all the compartments for room they had their havil sacks slung behind their backs and walked unsteadily तो क्या हुआ कि Sir Mohan ने देखा खिड़की से platform में की दो English soldiers आ रहे थे जल्दी जल्दी मतलब walk कर रहे थे और इधर उदर देख रहे थे compartment में room के लिए और उनके पीट में एक haversack था मतलब बड़ा सा जो मतलब बड़ा सा जो बैग होता है जिसमें वो समान रख सकते हैं बड़ा सा लगेज करी करने वाला बैग और उनका वाक जो था बहुत ही गया था कि second class में travel करने के लिए जबकि सर्मुहन ने सोचा कि इन्हें second class में भले ही बोला गया लेकिन मैं वेलकम करता हूं अपने compartment में first class में वेलकम करता हूं यह इंग्लिश soldiers है he would speak to the guard one of the soldier came to the last compartment and stuck his face through the window और वो सोचा कि गार्ट से इसके लिए बात करेगा और तब तक क्या होगी soldier उसके compartment के तरफ पहुंच गया और देखता है उसके face के तरफ वह विंडो से he surveyed the compartment and noticed the unacquipied birth और वो देखता है कि उस compartment में birth खाली है पतलब एक soldier आता है तब तक देख लेता है कि यह कमरा खाली है airy bill he shouted one airy his companion cape also looked and looked at sir mohan और वो अपने companion bill को बिलाता है इधर आओ और वो भी आता है वो sir mohan को भी देखता है और compartment को भी देखता है get the nigger out he muttered to his companion तब यहाँ पर जो डो फॉजी थे English soldiers वो कहते है get the nigger out nigger यानि इस काले इंसान को काले डाक स्किन इंसान को यहां से बहार निकालो यह अंग्रेज लोग जो थे वह वाइट थे और यहाँ पर sir mohan है वो डाक स्किन के they open the door and turn to the half smiling half protesting sir mohan और वो दरवाजा खोल कर अंदर जाते हैं और देखते हैं कि जो half smiling हाफ मतलब हरका सा smile भी कर रहा है sir mohan और यहाँ पर protest भी कर रहा है यह जगा तो मेरी है रिजर्व यह बिल बिल ने कहां उस बिल ने बोला कि रिजर्व हो तुम यहां पर तो उसके बाद जिम ने कहां जनता रिजर्व आर्मी फॉज मतलब वो point कर रहा था अपने खाकी शर्ट को यह दिखाते हैं कि मैं आर्मी वाला हूं थीक है मैं आर्मी से हूँ English Souljour हूँ तो यहां पर कोई जनता रिजर्व नहीं चलेगा को इसलेगा यहां पर हम आर्मी 요ाई हम पहले preference मिलेगा तो यह यहां पर जिम अपने shirt को दिखाते हूए कहता है एक दम जाओ get out कहता है कि यहां से get out हो जाओ दफा हो जाओ यहां से सर्मोहन को यहां पर मतलब क्या हो गी सर्मोहन को स meant ने जो जो सोचा एक दम उल्टा हो गया फोजियों ने खुद उसे बाहर जाने को कहां ठीक है उसके बाद सर्मोहन अभी भी क्या करते हैं वो कहते हैं I say I say Shelly इस तरह से बात करते हैं प्रोटेस्टेट सर्मोहन in his Oxford accent मतलब वो Oxford accent में यानि अंगरेजी accent में बात करते हैं तब तक the soldier pause soldier rook थोड़ा pause कर जाते हैं इसका मतलब यह है कि भले ही यहां सर्मोहन इंग्लिश में उससे बात कर रहे हैं लेकिन उन्होंने पर ट्रस्ट नहीं किया ट्रस्ट नहीं दिखाया क्योंकि वो लोग खुद नशे में थे और नशेली इन हालत में वो लोग कुछ ऐसा सुनना चाहते नहीं तो और वो इग्नोर कर गए थे और तब ही क्या होता है इंजिन विसल करता है और गार्ड ग्रीन फ्लैग दिखाता है तो ग्या हुआ ना कि वो लोग सुल्जर्स लोग क्या करने लगे कि सर्मोहन का जो समान था वो बहार फेकने लगे मतलब ट्रेन अब चालू होने वाली थी ग्रीन फ्लैग तो दिखा दिया था लेकिन अब वहाँ पे नया ड्रामा चालू हो गया कि सर्मोहन का जो समान था वो लोग बहार फेकने लगे थे और इससे गया हुआ कि सर्मोहन भी भड़क उठे थे उसके बाद प्री पोस्चरिस प्री पोस्चरिस ही शाउटेड ओर्स विद एंगर आइवल है यू अरेस्टेड गाड गाड तो वो क्या करने लगे सर्मोहन यहां पर कहने लगे प्री पोस्चरिस प्री पोस्चरिस तो ज़िन को प्री पोस्चरिस का मतलब नहीं पता है प्री पोस्चरिस का मतलब अभथरिता होता है तो वो चलाते हैं कि गुस्से में और जोर जोर से कि I will have you arrested का बुला है कि बतलब कि यह बहुत ही आभजरता तरीके से मेरे साथ बिहेव कर रहे हैं गार्ड जल्दी आओ गार्ड रुगो बताता हो अभी तुमें पकडाता हूँ गार्ड के पास अभी पकडाता हूँ और इस्ट कर वाता हूं तो बिल और जिम थोड़ा पॉज जाते हैं विल जिम पॉज अगेन डिट साउंड लाग एंग्लिस अब उन्ह उसे पता नहीं दिया और उसके बाद देखे क्या होता है है इसके बाद क्या होता है कि is यहां पर कीप यह-ट रूडी माउट शर्ट को कहता है अपना जो गमंड का मूँ है इसे बंद रखो और उसके बाद वह कहता है जियम स्ट्रक सर्मोहन फ्लैक और जिंच वाद इन्जन गे पर आज मारता है उसके बाद इंजिन गेव अनध़ सॉट विस देता हिवर डेंगेश उत्रेंद रहेन चलने लगता है यह इसे उठागर ऐसा फेकते हैं कि वो जाके लंड करता अपने सुटकेश के उपपर और उसके सारे समान के साथ सर्मोहन को भी हुआ से निकाल दिया जाता है तूडलो उसके बाद सर्मोहन's feet were glued to the earth and he lost his speech वो उसके पैर खड़े नहीं हो पाते हैं और उसके पस कोई शब्द नहीं है मेरे पस कोई अलफाज नहीं है कोई शब्द नहीं है कहने को एकदम से वक्त बदल दी है जर्बाद बदल दी है जिन्दगी बदल दी ऐसी हालत थी सर्मोहन की मतलब वो लिटरली एकदम से शॉक्ट हो गए थे तो वो इंगलिश सोलजर्स कहते हैं टूडलो टूडलो यानि गुडबाई क्याते है उसके बद क्या होता है इस तर टाटे अट जर्टेट फीड़ दो फीजारें गोंग इंग पास्विं इन उंगिक्ट फिजी कर्षटर पारें whose nose diamond ring glistened against the station light her mouth was blotted with brittle saliva which she has been storing up to speed as soon the train would clear the station as a train speed fast the lighted part of the platform ladies spat and sent a jet of red dribble flying across like a dart the train the train is going to turn the train and the train is going to be there is a female compartment in ladies compartment where the wife is lying and the pen chases the little lips when the train is starting to tear the train then it will go and it will go and the train when it comes to the platform the train is coming to the train that it will become a missile that the red color और यहीं पर सर्मोहन बस ये नजारा देखते रहते हैं और उसके बाद उनके मन में ये गाना बज रहा था ठुकरा के मेरा प्यार लालाला बस तो यहां पर सर्मोहन का दिल तूट गया और कहानी यहां पर खतम हो गई तो गाइस अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना और दोस्तों में ज्यादा से ज्यादा शेयर कर देना और इस चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजेगा तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे और जाकर एक बार मेरी community post पे देख लेना कि कब-कब मेरी next videos आने वाली है मैंने एक कम से बता दिया है वहाँ पर announcement कर दिया है तो उस date पे release होगी बस आपको क्या करना है कि आपको subscribe करके वो घंटा बजा देना है ठीक है जिससे कि आपको notification मिलती रहेगी मेरे latest videos की तब तक मिलते हैं next video में बाई बाई